नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel exam Guru tips and tricks में। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक लाइन बोलना चाहूंगा, वो सब रातें अपना कर्ज चुकाती हैं जिनकी नींदें किताबों में खो जाती हैं। तो आप समझ गए होंगे मैं आपको मोटिवेट करने के लिए आया हूं। किसी प्रकार से रेलवे ग्रुप डी की तैयारी जो आप कंटिन्यूटी बनाए हुए हो उसको मत छोड़ना। तो देखो कोई टीचर ऐसा नहीं मिलेगा जो आपको डेली डेली मोटिवेट करता हो कि भाई आपका सिलेक्शन पक्का है अगर जो अभी भी आप चार घंटे पाँच घंटे पढ़ाई कर लो। कैसे पक्का है मैं बार बार बताता हूँ चीज़ों को। इस बार बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। इस बार क्यों? क्योंकि अगली बार आपको मौका ही नहीं मिलेगा। आप भूल जाओ अगली बार का और ये आखिरी और अंतिम बार मान के तैयारी करो, क्योंकि अगली बार का सोचोगे तो फिर सीटी आ जाएगा, फिर आपको सीटी क्रैक करोगे, फिर रेलवे एग्जाम की बात करोगे, कब आपकी वैकेंसी आएगी कब नहीं आएगी ये फर्क नहीं पड़ता। जो भी आपके पास दम है, जो भी आपके पास समय है, जो भी आपके पास जो भी है, सब कुछ एकदम एकदम झोंक के तैयारी करो, रगड़ के तैयारी करो, आपको कोई नहीं रोक सकता आपको नौकरी लेने से। तो रेलवे ग्रुप डी 2022 ये आखिरी मौका मान के तैयारी करो, नहीं लगे नौकरियां डूब के खत्म करो बात। क्या बार बार तैयारी करना, वही चीजें पढ़ना, क्या क्या ये? और आखिरी मान के तैयारी करो ना, सिलेक्शन पक्का, कोई नहीं रोक सकता। अब डरो मत, डरो मत, पहली बात तो डर को हटाओ। आपसे मैंने कल पूछा था वीडियो के माध्यम से जब मैंने वीडियो बनाया कि आप लोग कमेंट करके बताओ कि आप लोग कितने क्वेश्चंस कितने किस सब्जेक्ट में कर रहे हो। मैं फिर से वही क्वेश्चन आज भी पूछूंगा और दोनों वीडियो को एनालाइज करके कल मैं वीडियो बनाऊंगा संडे के दिन। तो मैं मैंने क्या पूछा था, मैं फिर से पूछ रहा हूं। मैंने पूछा था कि बाबू लोग आप लोग कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर रहे हो, जो भी मेरे बच्चे हैं, जो भी स्टूडेंट हैं, कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पा रहे हो रेलवे ग्रुप डी में। आप सही सही फिर से कमेंट करके बताना। आप साठ कर रहे हो तो साठ बताना, साथ में मुझे ये बताना कि आप रीजनिंग में कितने कर रहे हो, मैथ में कितने कर रहे हो, जीके में कितने कर रहे हो और आप साइंस में कितने कर रहे हो, ये भी मुझे कमेंट करके बताना। सभी लोगों से मैं चाहूंगा, इसी हिसाब से मैं आगे आपको स्ट्रेटजी बना के बताऊंगा किस हिसाब से क्या करना है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। नए बच्चे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में इंस्टाग्राम पे मैं फिर से बोलता हूं, इंस्टाग्राम पे जिन लोगों ने फॉलो नहीं किया, at the rate exam Guru Sudhir, exam Guru S U D H I R search करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। चलिए खैर ये बात की बात है। अभी railway group D insta follow करो ना करो, यहाँ पे सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है, ठीक। रेलवे ग्रुप डी की तैयारी कैसे करें अभी के पैटर्न के हिसाब से। तो अभी का पैटर्न क्यों मैं बोल रहा हूं, अभी का पैटर्न मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि अभी का पैटर्न इसलिए मैंने बोला क्योंकि आपको पता है कि भाई एनटीपीसी सीबीटी टू का एग्जाम है। आपको पता है कि पहले आपका टीसीएस एग्जाम कराता था, टीसीएस एग्जाम कराता था, अब फिर वेंडर चेंज हो गया रेलवे ग्रुप डी का, फिर से वेंडर ने कहा भाई हम एग्जाम नहीं करा पाएंगे, फिर से वेंडर लेने की प्रक्रिया चल रही है। एक क्वेश्चन जो बार बार आपके मन में अभी भी चल रही है वो ये चल रही है कि बाबू एग्जाम, भैया एग्जाम कौन कराएगा, कि एग्जाम कौन कराएगा। मैं फिर से बोलता हूं, रेलवे ने के कहा है कि हम जुलाई में आपके एग्जाम कराएंगे। जुलाई से ये ज्यादा से ज्यादा जाएगा अगस्त तक, और बहुत सारे बच्चे इस फिक्र में है कि भाई वेंडर का सिलेक्शन नहीं हुआ तो हम तैयारी क्यों करें, हम पढ़ाई क्यों करें। आप पढ़ाई मत करो, आपके लिए रेलवे ग्रुप डी की नौकरी बनी भी नहीं, आपका सिलेक्शन नहीं होगा, आप हट जाओ, आप कोई दिक्कत नहीं, आप मत पढ़ो, कम से कम जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो तो पढ़ के सिलेक्शन ले सकते हैं। तो जुलाई नहीं अगस्त में एग्जाम होगा। अब एग्जाम कौन पढ़ाएगा? देखो कोई नहीं मिलेगा तो टीसीएस तैयार बैठा है, टीसीएस एकदम खोल के तैयार बैठा कि भैया हम एग्जाम कराने वाले हैं। अब भाई टीसीएस एग्जाम कराएगा, टीसीएस एनटीपीसी सीबीटी टू का भी एग्जाम करा रहा है। आपको पता है टीसीएस जब एनटीपीसी सीबीटी टू का एग्जाम करा रहा था तो उसके जब क्वेश्चंस आने लगे भैया तो थोड़ा सा छात्रों के अंदर डर बैठ गया, क्या इसी लेवल का ग्रुप डी का एग्जाम होगा भैया, अब क्या करेंगे भैया, ये सोचना ही आपका गलत है। भाई सीबीटी वन से कंपेयर करते तो मान लेते, लेकिन सीबीटी टू से कंपेयर कर रहे हो ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम और ये टेंथ लेवल का एग्जाम, तो आप कैसे कंपेरिजन कर सकते हो भाई? अगर जो सौ क्वेश्चन आते हैं तो आपको तीस क्वेश्चन बहुत कठिन मिल जाते हैं, तीस क्वेश्चन बहुत कठिन मिल जाते हैं और सत्तर क्वेश्चन आसान मिल जाते हैं। तो क्या इस पेपर को कठिन कहोगे? हाँ कठिन कहोगे, लेकिन आप इस तीस की तरफ क्यों ध्यान दे रहे हो, आप इस सत्तर की तरफ ध्यान दो ना, आप इस सत्तर की तरफ ध्यान दो ना। दो तरीकों से सिलेक्शन होता है, एक तो क्वेश्चन करके सिलेक्शन होता है, एक तो क्वेश्चन छोड़ के भी सिलेक्शन होता है। आप कहोगे सर ये आप क्या बोल रहे हो, क्वेश्चन छोड़ के सिलेक्शन कैसे हो जाएगा? देखो ध्यान से बात सुनो, वीडियो को स्किप मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बताने जा रहा हूं आज आपको, ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं आज आपको, ध्यान से देखना। मैं फिर से बोलता हूं, अभी भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक। हाँ चलो, और एक और बात मैं बता देता हूं, जिन लोगों का मैथ, जिन लोगों का मैथ, जिन लोगों का मैथ, जिन लोगों का मैथ और साइंस बहुत वीक है, मैथ और साइंस बहुत वीक है, मैथ और साइंस बहुत वीक है, मैथ के 25 क्वेश्चन आने हैं, साइंस के 25 क्वेश्चन आने हैं, दोनों के 50। तो मैथ के 500 क्वेश्चन की गेस्ट पेपर की हमारी पीडीएफ है, साइंस के 5000 प्लस चैप्टर वाइज आपको मिल जाते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ दोनों की पीडीएफ की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप सभी लोगों से मैं चाहूंगा एक एक बच्चा लेकर रट डालो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बहुत बेनिफिट करेगा। आप याद करोगे कि सुधीर सर का नोट्स था, मैंने पढ़ के गया था और इससे मुझे फायदा हुआ। ये मैथ तो मैं पंद्रह से सोलह क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बोल सकता हूं, इसी टाइप के प्रश्न आएंगे सिर्फ इन पांच सौ क्वेश्चन के, ठीक। साइंस भी, इसके अलावा आप पढ़ चुके हो तो स्टैटिक जीके या आप हमारा मास्टर प्रैक्टिस सेट लगा डालो, मास्टर प्रैक्टिस सेट। आप ये मैथ मत लेना, अगर जो मास्टर प्रैक्टिस सेट लेते हो तो, तो मैथ मत लेना, साइंस और मास्टर प्रैक्टिस सेट लेके लगा डालो, प्रैक्टिस करना चाहते हो तो सारे पीडीएफ जो हमारे इंपॉर्टेंट है उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में। खैर ये हटाते हैं, ठीक है, बेनिफिट आपको बहुत सारा होगा पीडीएफ से। खैर हमने बोला कि क्वेश्चंस करके आते हैं कि भाई आप बहुत तेज हो, आप बहुत तेज हो, आपने जी जनरल अवेयरनेस में पंद्रह मार दिए, आपने मैथमेटिक्स में बीस मार दिए, आपने रीजनिंग में पच्चीस मार दिए, आपने जनरल साइंस में बीस मार दिए, तो ये तो सिलेक्शन हो जाएगा पक्का है, ये तो रेलवे ग्रुप डी की नौकरी ले गया, ठीक। लेकिन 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 अब कहोगे सर ये आपने बोला कि क्वेश्चन करके सिलेक्शन होता है, क्वेश्चन छोड़ के कैसे सिलेक्शन होता है? देखो ध्यान से देखो, जैसे मैंने बोला कि रीजनिंग के तीस क्वेश्चन आने हैं, तीस क्वेश्चन पेपर एग्जामिनर कैसे बताएगा? भाई एग्जामिनर कहेगा भैया हम एक काम करते हैं, इसमें बीस क्वेश्चन बना देते हैं, थोड़ा सा सिंपल, बीस क्वेश्चन सिंपल बना देते हैं, बीस क्वेश्चन सिंपल बना देते हैं। हम क्या करते हैं, पाँच क्वेश्चन हम मॉडरेट बना देते हैं, मॉडरेट बना देते हैं और पाँच क्वेश्चन हार्ड बना देते हैं, हार्ड बना देते हैं। अब हार्ड का मतलब ये नहीं होगा कि बहुत कठिन होगा, हार्ड का मतलब ये होगा कि भैया एक क्वेश्चन लगाने में आपको पांच मिनट चले जाएंगे। भाई पांच मिनट जाना ये हल्की फुल्की बात नहीं होती, बहुत बड़ी बात होती है। और एक बात और ध्यान रखना, जब भी आप एग्जाम सेंटर में बैठना तो आपके लिए एक बहुत बड़ी चुनौती ये होगी कि 90 मिनट आपके पास टाइम होगा, 90 मिनट आपके पास टाइम होगा और 100 क्वेश्चन करने होंगे। ये भी बहुत बड़ी चुनौती होगी। कभी-कभी ऐसा होता है आप किसी एक क्वेश्चन में फंस के 3-4 मिनट गवा देते, उसके बाद आप पता चलता है 80 क्वेश्चन किए हो, तब तक टाइम आपको अलार्म देने लगा कि 2 मिनट भैया आपके पास टाइम बचा है, यानी कि 80 के बाद 20 क्वेश्चन और है और इस बीच में आप 10-12 क्वेश्चन 15 क्वेश्चन सही कर सकते थे, यानी कि वो भी टाइम आपका खा गया। तो इस चीज पे ध्यान रखना, आपको कौन सा क्वेश्चन छोड़ना है, कौन सा क्वेश्चन करना है। आपको लगता है ये क्वेश्चन मैं कर सकता हूं लेकिन इसमें 3 से 4 मिनट वेस्ट चला जाएगा, मैं सही लगा सकता हूं, तो आप उस क्वेश्चन को छोड़ना सही समझो। लेकिन छोड़ना सही समझो के साथ साथ आप माइंड में रखो कि मैंने इस क्वेश्चन को छोड़ा है, मैं ये कर सकता हूं, लास्ट में अगर जो टाइम बचा तो उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो। तो ये मैं बोल रहा हूं। अरे भाई मैंने बोला कि भाई रीजनिंग में 20 क्वेश्चन हार्ड सिंपल बनेंगे, तो क्या आप 20 सिंपल नहीं कर सकते? तो ये 20 सिंपल ही सिर्फ करो ना, 5 मॉडरेट बनेंगे तो मॉडरेट में 4 ही कर लिया और एक हार्ड में कर लिया, तो 25 क्वेश्चन तो साइंस में कर लिए। और साइंस में आपको 25 करके ही आना है, 25 से कम अगर जो आप किसी भी प्रैक्टिस सेट में कर रहे हो तो मत करो भाई, पढ़ाई छोड़ दो। अभी भी बोलता हूं, आप 5 घंटे का टाइम टेबल बना रहे हो तो आप कम से कम 2-2.5 घंटे रीजनिंग पे दो, क्योंकि ये रीजनिंग ही आपको सिलेक्शन दिलाएगा जहां पे 30 क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। ठीक है, समझदार हो तो समझ जाओ, मेहनत करो, इससे बढ़िया मौका आपको कभी नहीं मिलेगा रेलवे के एग्जाम्स के लिए। सीटी आएगा, 2 एग्जाम 3 एग्जाम, आपको आपको परेशानी होगी, प्रॉब्लम्स होगी और कहोगे मैं तो बहुत लकी आदमी था जो मुझे एक एग्जाम देने के बाद नौकरी मिल गया। ठीक, इसी प्रकार से मैथ की बात कर ले तो मैथ भी ऐसा नहीं है, एनटीपीसी का पेपर भी हुआ ऐसा नहीं है बहुत हार्ड आया था, हाँ आया था, आया था, लेकिन कुछ क्वेश्चन सिंपल भी थे, कुछ क्वेश्चन नॉर्मल भी थे, मॉडरेट थे, कुछ क्वेश्चन हार्ड थे। अब आप हार्ड पे ही फोकस करो तो हार्ड आएगा ही, तो लेवल को ध्यान रखो। अब देखो बात करें मैथमेटिक्स के, मैं फिर से बोलता हूं, सिर्फ अगर जो नंबर सिस्टम की बात करें, सिंप्लीफिकेशन की बात करें, number system simplification, LCM HCF, मैं 3 टॉपिक लिख रहा हूं, नंबर सिस्टम संख्या पद्धति, simplification, BODMAS, BODMAS rule और आपका LCM HCF, LCM HCF, LCM HCF, fraction, fraction और डेसिमल, डेसिमल। ये मैंने टॉपिक लिखा ना, यहां से लिख लो, 9 से 10 क्वेश्चन सिर्फ यहीं से आएंगे।
नौ से दस क्वेश्चन सिर्फ यहीं से आएंगे आपके, सिर्फ इन टॉपिक से। फिर से बोलता हूं, मैथ में वीक हो तो आप पीडीएफ लेके लगा डालो 500 क्वेश्चन, लिंक डिस्क्रिप्शन में, ठीक। तो इन्हीं टॉपिक से 10 क्वेश्चन आएंगे, 9 से 10। तो ये तो आपको करना पड़ेगा। आप सिंप्लीफिकेशन ऐसा होगा कि बहुत लंबा दे देगा, आपका गणित लगाने का प्रैक्टिस नहीं किया कि भाई कितना तेजी से हम लगा सकते हैं, बोडमास रूल नहीं पता तो आप गलत करोगे, लगाने का प्रैक्टिस नहीं है क्वेश्चंस को जल्दी जल्दी तो आप गलत करोगे, गलत नहीं करोगे, टाइम ज्यादा ले लोगे तो वो टाइम आपका दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। तो ये तरीका होता है तैयारी करने का। इसीलिए मैथ और रीजनिंग जितना प्रैक्टिस कर लेते हो उतना बेहतर कर लेते हो। तो मैथ में भी यही चीजें होने वाला है। तो आपको मैंने बोला कि मैथ में 25 क्वेश्चन आने हैं, तो आपके 25 में मान लो 16 से 17 आपके सिंपल बने हैं, 5 से 6 आपका मॉडरेट बने, 4 से 5 क्वेश्चन हार्ड बने। तो यार हार्ड पे फोकस क्यों करते हो, छोड़ दो ना, छोड़ दो, आपको पढ़ना ही नहीं। ये मान के चलो कि मैथ का पेपर मुझे मिलेगा, जब भी मैं मैथ लगाऊंगा तो मैं 5 क्वेश्चन छोड़ूंगा। आपको विद्वान नहीं बनना, आपको सिलेक्शन लेना, आपको नौकरी में। ये मान के चलो मुझे 5 क्वेश्चन छोड़ना ही छोड़ना है, आएगा तो कर देना, ऐसा नहीं छोड़ना, आएगा तो करना, लेकिन छोड़ना ही छोड़ना है। वो हार्ड वाले होंगे, टाइम टेकिंग है तो छोड़ दो, टाइम टेकिंग है छोड़ दो, बाद में कर लेना, ठीक। तो ये आपको ध्यान देना है ना। तो यहां से 20 क्वेश्चन तो कर सकते हो, हैं? तो ज्यादा मत सोचो बाबू, जो चीजें आप पढ़ चुके हो रिवीजन करो। जो चीजें बहुत सिंपल नहीं आएगा, एस आई सी आई से एक क्वेश्चन पक्का है, लेकिन उतना डीपली नहीं जाएगा। सिंपल इंटरेस्ट आपको बेहतर तरीके से पढ़ना है, लेकिन कंपाउंड से क्वेश्चन आएगा, सिंपल कंपाउंड इंटरेस्ट पूछेगा, ध्यान रखना, ठीक है। चलो अब बात करें साइंस की। साइंस के लिए जितना भी पढ़ा हो उसका रिवीजन करते रहो, जितना भी पढ़ा उसका रिवीजन करते रहो। 5000 क्वेश्चन का पीडीएफ हमारा, उसको लेके रट डालो, लिंक डिस्क्रिप्शन में, ठीक। चलो जनरल अवेयरनेस के बारे में मैं बात कर लेता हूं। मैंने बोला कि 8 से 8 क्वेश्चन लगभग करंट अफेयर्स के रहने वाले हैं, 8 क्वेश्चन करंट अफेयर्स के, बाकी स्टैटिक जीके, हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी। आपको यहां से 10 12 कर देते हो ना, बहुत अच्छी बात है, 12 कर देते हो बहुत अच्छी बात है, ठीक। तो आई होप मैं जो कहना चाहता था, मैं समझाना चाहता था, वो आपके समझ में आ गया होगा। डरना नहीं है, डरना नहीं है, डरना नहीं है, आपका नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा, परसेंटाइल बेस्ड चीजें होंगी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कल मैंने परसेंटाइल के बारे में भी बताया था, बात किया था, 50% बच्चे एग्जाम छोड़ने जा रहे हैं railway group D, आपके पास बढ़िया मौका है, आपके पास बढ़िया मौका है, 70 प्लस क्वेश्चन करके आओ, आपको कोई नहीं रोक सकता, आपको कोई नहीं रोक सकता, लेकिन एक्यूरेसी आपकी 100% होनी चाहिए। ये नहीं कि 70 क्वेश्चन कर लिया उसमें भी आपका 10 ग्यारह 12 गलत हो गया तो गलत हो जाएगा। एक्यूरेसी 100% होनी चाहिए, तो आपको कोई नहीं रोक सकता सिलेक्शन से, आपका जोन कोई भी हो, लेकिन एक्यूरेसी 100% है, 70 ही 70 सही है तो हो जाएगा, ठीक, हो जाएगा। उसके बाद जो भी आएगा देख लिया जाएगा, ठीक। बाकी कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट्स करके बताओ कहाँ पे समस्या आ रही है। मैंने बोला आपको नंबर आ, कल भी पूछा था, आज भी पूछ रहा हूँ, कल उसके बारे में वीडियो डिटेल में बताऊंगा कि कहाँ पे आपको दिक्कत हो रही है, क्या चीजें कैसे हो रही है, किसमें बच्चे कैसे कैसे कर रहे हैं, कहाँ पे क्या क्या पढ़ना है। तो कल वाला वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, इसीलिए मैंने बोला चैनल को सब्सक्राइब करके आओ और बेल का आइकन क्लिक कर लेना, जिससे वीडियो के सारे अपडेट्स नोटिफिकेशन मिलते रहे। और चलिए मिलते हैं इस क्लास में, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।